मनोजवं मारुततुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरयूथमुख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये। नमोऽस्त्वनन्ताय सहस्रमूर्तये सहस्रपादाक्षशिरोरुबाहवे। सहस्रनाम्ने पुरुषाय शाश्वते सहस्रकोटियुगधारिणे नमः। संस्कृत शौर्यम इस समूह से संबद्ध सभी विद्वतगण, सभी शास्त्र प्रेमीगण, सभी शास्त्र जिज्ञासुगण एवं संस्कृत शौर्यम इस समूह के संस्थापक तथा प्रबंधकगण, आप सबको प्रणाम करते हुए, साधुवाद करते हुए आज के इस ज्ञान सत्र को प्रारंभ करते हैं। कल हम लोगों ने समास के परिचय के साथ साथ सहसुपा सूत्र, अव्ययीभावा सूत्र और अव्ययम विभक्ति समीप समृद्ध्यर्थ समृद्धि वृद्ध्यर्थाभावात्याया संप्रति शब्द प्रादुर्भाव पश्चात यथानुपूर्व यौगपद्य सादृश संपत्ति साकल्यांत वचनेश इन सूत्रों के विषय में विचार किया था। आज उसके आगे हम लोग चर्चा करेंगे। कल जो अर्थ किया गया था कि विभक्ति समीप समृद्ध्यादि अर्थों में के द्योतक जो अव्यय, उस अव्यय का समर्थ सुबंत के साथ समास होता है। और विग्रहों के विषय में चर्चा हुई थी कि विग्रह दो तरह के हैं, लौकिक और अलौकिक। और उसमें भी नित्य समास और अनित्य समास के विषय में चर्चा हुई कि अविग्रह अस्वापद विग्रह व नित्य समास है। जहाँ विग्रह नहीं है अथवा अस्वापित विग्रह, वो नित्य समास होता है। इस तरह चर्चा हुई थी। आज हम लोग उन शब्दों के साधुत्व के तरफ़ चलते हैं। पहला है विभक्ति। तो विभक्ति के द्योतक अव्यय का समर्थ सुबंत के साथ समास होता है। पहले ये अर्थ लेके चलते हैं। प्रयोग है अधिहरि। तो हरौ इति अधिहरि। हरौ यह इसका लौकिक विग्रह है।
और हरिंगी अधि, यह उसका अलौकिक विग्रह, ये दोनों विग्रह। यहाँ पर जो लौकिक विग्रह हो रहा है वस्तुतः अविग्रह रूप में ही है। जैसे कल हमने चर्चा किया था कि जो लौकिक विग्रह होगा और कोई भी विग्रह होगा उसमें दो पद होंगे तभी विग्रह का स्वरूप बनेगा, एक पद में विग्रह का स्वरूप नहीं होता है। तो हरौ यह जो विग्रह है वो एक पद का विग्रह होने से अविग्रह का स्वरूप उसका है, इसलिए नित्य समास के अंतर्गत है। और इसका जो अलौकिक विग्रह वाक्य होगा वो हरिंगी अधि होगा, क्योंकि यहाँ पर जो अधि यह अव्यय है यह विभक्ति का द्योतक है, सप्तमी विभक्ति का द्योतक उसमें भी। तो हरिंगी अधि इस अवस्था में यहाँ समास होता है अव्यय विभक्ति सूत्र से। कल भी इस प्रश्न के विषय में हमने चर्चा की थी, आज पुनः करते हैं कि समास कहाँ होगा, लौकिक विग्रह होगा कि अलौकिक विग्रह होगा। हमने कहा था कि अलौकिक विग्रह वाक्य में समास होता है। अब प्रश्न ये होगा कि समास ठीक है, अलौकिक विग्रह वाक्य में होता है, आप कह रहे हैं, इसमें प्रमाण क्या है कि अलौकिक विग्रह वाक्य में ही समास होना चाहिए? लौकिक विग्रह वाक्य का जब प्रदर्शन होता है तो उसमें क्यों ना समास माना जाए? तो इसमें प्रमाण है प्रत्योत्तर पदयो सूत्र का भाष्य। तो प्रत्योत्तर पदयो सूत्र में भाष्यकार ने अलौकिक विग्रहावस्था में ही समास संज्ञा स्वीकार की है। तो उनके उस निर्देश के आधार पर अलौकिक विग्रह वाक्य में ही समास संज्ञा का विधान होता है। तदर्थ यहाँ हरिंगी अधि इस अवस्था में अव्यय विभक्ति सूत्र से यहाँ पर समास होगा। समासत्वात् प्रातिपदिक संज्ञा होगी और प्रातिपदिक संज्ञा होने के पश्चात सुबोधात प्रातिपदिक सूत्र से सुप का लुक होगा। हरि अधि यह अवस्था होती है। तो ये इतने कार्य पहले हो गए। अब इसमें दो स्थिति है। कुछ इसकी प्रक्रिया ऐसा भी मानते हैं कि हरिंगी अधि इस अवस्था में समास होगा। समास होने के तत्काल बाद उपसर्जन संज्ञा, पूर्व प्रयोग और तब इसके बाद प्रातिपदिक संज्ञा और शुभ लुक होगा। ये एक प्रक्रिया मानते हैं और कुछ लोग ये भी प्रक्रिया मानते हैं कि समास के बाद तत्काल प्रातिपदिक संज्ञा, प्रातिपदिक संज्ञा के बाद सुबलुक, सुबलुक के बाद उपसर्जन संज्ञा, पूर्व प्रयोग, दोनों प्रक्रियाओं का स्वरूप प्राप्त होता है। अब इस पर हम लोग पूरा आगे चर्चा करेंगे। अभी ये विचार हो रहा है जो सूत्र में वो लिखित है। पहले यहाँ पर सूत्र उपस्थित हो रहा है प्रथमानिष्टम समास उपसर्जनम। तो प्रथमानिष्टम उपसर्जनम समास, तो समास ऐसा सप्तम्यंत पद है। समास शब्द का अर्थ क्या किया जाए? और यह कहा जाए कि समास संज्ञक के, तो समास संज्ञक जो समुदाय है उसमें जो विग्रहादि में जो प्रथमान तत्व निर्दिष्ट है उसकी उपसर्जन संज्ञा होगी, तब तो अनर्थ हो जाएगा। क्या अनर्थ हो जाएगा? अनर्थ ये हो जाएगा कि जैसे कृष्ण श्रिता बनता है, द्वितीय श्रितातीत गता प्राप्त सूत्र से यहाँ समास होता है कृष्णम श्रिता। इसमें श्रित शब्द जो है वो प्रथमांतत्व निर्दिष्ट है विग्रहावस्था में, और जो द्वितीयांत पद है वो द्वितीयांत निर्दिष्ट है। तो श्रित शब्द की वहाँ उपसर्जन संज्ञा होगी, उपसर्जनम पूर्व से उसका पूर्व प्रयोग हो जाएगा, तो श्रित कृष्ण रूप बनेगा, कृष्ण श्रिता रूप नहीं बनेगा। इस तरह से सर्वत्र स्थिति, चाहे द्वितीय, तृतीय, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी, सभी समासों में स्थिति गड़बड़ होगी। इस कारण से यहाँ समास शब्द समास विधायक शास्त्र का बोधक होता है, इसलिए उसका अर्थ यहाँ किया गया समास शास्त्रे। तो समास शब्द समास संज्ञा विधायक शास्त्र को कहता है। तो समासिनाम समास संज्ञा विधायक शास्त्रे यत प्रथमांतत्वे निर्दिष्टम वर्तते तस् उपसर्जन संज्ञा भवति। जैसे अव्ययम विभक्ति समीप इत्यादि सूत्र में जो है दो पद है, एक अव्ययम एवं विभक्ति समीप समृद्धि इत्यादि, अंत में वचनेषु लिखा हुआ है।
तो यहाँ जो है द्वंद्व समास है। कैसे द्वंद्व समास है? विभक्तिश्च, समीपश्च, समृद्धिश्च, वृद्धिश्च, अर्थाभावश्च, अत्ययश्च, असंप्रति च, शब्द प्रादुर्भावश्च, पश्चाच्च, यथा च, आनुपूर्व्यम च, यौगपद्यम च, सादृश्यम च, संपत्तिश्च, साकल्यम च, अंतश्च। इति विभक्ति समीप समृद्धि वृद्ध्यर्थाभावात्यया संप्रति शब्द प्रादुर्भाव पश्चात यथानुपूर्व यौगपद्य सादृश संपत्ति साकल्या साकल्यांता। इस तरह से यहाँ पर इतर इतर द्वंद्व समास है। और फिर जो है वचन के साथ यहाँ पर कर्मधारय समास होगा। वचन का यहाँ पर है उच्चते उच्चन्ते इति वचना। अर्थात विभक्ति समीप समृद्धि वृद्ध्यर्थाभावात्यया संप्रति शब्द प्रादुर्भाव पश्चात यथानुपूर्व यौगपद्य सादृश संपत्ति साकल्य साकल्यान्ता च ते वचनाश्च। यहाँ पर भी द्वंद्व समासी करेंगे और तेषु विभक्ति समीप समृद्धि वृद्ध्यर्था भवत्या संप्रति शब्द प्रादुर्भाव पश्चात यथानुपूर्व्य यौगपद्य सादृश संपत्ति साकल्यान्त वचनेषु। एतेषु अर्थेषु विद्यमानम यदव्ययम तत्समर्थेन सुबंतेन सह समस्यते, ये उसका अर्थ बनेगा। तो उसमें द्वितीय पद जो विभक्ति इत्यादि पद है, यह सप्तम्यंत है। अव्ययम प्रथमांत है, जो समास संज्ञा विधायक सूत्र है इस सूत्र में। इसलिए जो अव्यय पदवाच्य होगा, उसकी उपसर्जन संज्ञा होगी प्रथमादिष्टम समासर्जन सूत्र से। इसलिए हरि अधि में या हरिंगी अधि में दोनों मत का उल्लेख एक साथ हम कर रहे हैं। जिस मत में उपसर्जन संज्ञा के पूर्व ही प्रातिपदिक संज्ञा सुबलुक होगा, उस स्थल में यहाँ प्रथमांत दृष्ट अधि माना जाएगा। प्रथमांत पद समाजशास्त्र प्रथमांत दृष्ट तद्वाच्य, अर्थात अव्ययवाच्य यहाँ अधि है तो अधि की उपसर्जन संज्ञा होगी।
और उपसर्जन संज्ञा होने के बाद दूसरा सूत्र आएगा उपसर्जनम पूर्वम, समासे उपसर्जनम प्राक प्रयोज्य। तो समास घटक जो पद, कौन पद? जिसको उपसर्जन संज्ञा हुई है, उसका समस्त शब्द में सर्वप्रथम उसका प्रयोग होगा। इसलिए अधिका पहले इत्यधे प्राक प्रयोग। इसके अनंतर मूलकार ने लिखा सुपह लुक। सुप का लुक होगा तो अधि हरि बनेगा। एक देश विकृत से अन्यत्वात् प्रातिपदिक संज्ञायाम स्वाद्युत्पत्ति। जैसे हमने बतलाया था, चूँकि प्रातिपदिक संज्ञा हरिंगी अधि इतने की हुई थी, संप्रति अधिहरि यह स्वरूप है, इसलिए जिसकी प्रातिपदिक संज्ञा की गई थी वो स्वरूप यहाँ उपलब्ध नहीं है। फिर भी एक देश विकृत मन अन्यवत इस परिभाषा के नियमानुसार अधिहरि में प्रातिपदिकत्व का आरोप करके और एकत्व की विवक्षा में एक वचन सु और चूँकि इसकी अव्यय संज्ञा भी है अव्ययीभाव सूत्र से, अव्यय संज्ञा होने के कारण सुपो धातु प्रातिपदिको सूत्र के द्वारा सुप का लुक होकर के अधिहरि यह रूप बनेगा। तो इस तरह से यहाँ मूल कारण ने ये लिखा कि समास संज्ञा होने के पश्चात पहले उपसर्जन संज्ञा, पूर्व प्रयोग, इसके बाद प्रातिपदिक संज्ञा का स्वरूप होगा। परंतु कुछ टीकाकारों ने भिन्न स्वरूप में भी लिखा है, वो ये कहते हैं कि यहाँ पर जो प्रातिपदिक संज्ञा है, वह जो है वो अंतरंग है। तो अंतरंगत्वात् सर्वप्रथम उसका होगा, क्योंकि समास संज्ञक जो भी है उसकी प्रातिपदिक संज्ञा होगी। तो अंतरंगत्वात् उसकी प्रातिपदिक संज्ञा होगी। प्रातिपदिक संज्ञा के अनंतर यहाँ पर सुबोधात प्रातिपदिक शुभ लुक होगा। तब इसके बाद प्रथमा समास उत्सर्जनम सूत्र की प्रवृत्ति होगी। उत्सर्जनम पूर्व से पूर्व प्रयोग होगा। इसके अनंतर प्रातिपदिकत्वारोप, स्वाद्युत्पत्ति आदि कार्य होंगे। अब इसमें ये अवश्य माना जा सकता है कि यहाँ कौन सा सिद्धांत माना जाए? सर्वप्रथम समास संज्ञा के बाद प्रातिपदिक संज्ञा सुबलुक, इसके बाद उपसर्ग संज्ञा पूर्व प्रयोग, प्रातिपदिकत्वारोप स्वादुत्पत्ति, या समास संज्ञा के अनंतर उपसर्जन संज्ञा पूर्व प्रयोग, फिर प्रातिपदिक संज्ञा सुबलुक और प्रातिपदिकत्वारोप क्या माना जाए? क्योंकि सामान्य व्यक्ति भ्रमित होता है, इसलिए इसमें इसका कोई न कोई एक स्वरूप होना चाहिए, एक नियम होना चाहिए, जिस नियम के आधार पर हम इसका निर्णय कर सकें। तो हमारे सामने अभी जो ग्रंथ है लघुसिद्धान्तकौमुदी, लघुसिद्धान्तकौमुदीकार ने इसी बात का यहाँ उल्लेख किया कि समास संज्ञा के पश्चात पूर्व में सर्वप्रथम उपसर्जन संज्ञा होगी, पूर्व प्रयोग होगा, तब प्रातिपदिक संज्ञा होगी, ये इन्होंने लिखा। अगर इसको हम उचित मानते हैं तो इसका समाधान क्या होगा? और चूंकि ग्रंथकार का स्वयं का कथन है तो इस पर पूर्ण रूप से सतर्क विचार करना आवश्यक है। तो यहाँ हम लोग पहले विचार करते हैं कि क्या होना चाहिए। तो इस पर यह विचार है कि समास संज्ञा का जो प्रयोजन है, उस मुख्य प्रयोजन उसका है समस्त शब्द का साधुत्व प्रकार। तो समस्त शब्द का साधुत्व प्रकार का जो स्वरूप है वो दो भागों में, समासोद्देश्यक विशेष कार्य, समासोद्देशक सामान्य कार्य।
तो समासोद्देश्यक विशेष कार्य क्या है? उपसर्जन संज्ञा, पूर्व प्रयोग, ये विशेष कार्य है। सामान्य कार्य क्या है? प्रातिपदिक संज्ञा शुभलुक कार्य। तो ये इनका आपको दो एक स्वरूप मानना पड़ेगा। संभवतः यही मान करके इन्होंने ये लिखा कि प्रथमा समास उत्सर्जनम से पूर्व उत्सर्जन संज्ञा और पश्चात उत्सर्जन से पूर्व से पूर्व प्रयोग, और इसके अनंतर सुपो लुक लिखा। तो सुपो लुक तभी होगा जब प्रातिपदिक संज्ञा होगी। तो प्रातिपदिक संज्ञा सामान्य कार्य है। प्रथमा समास उत्सर्जनम, उत्सर्जनम पूर्वम, ये विशेष कार्य है। तो इस कारण से शास्त्रकार ने अर्थात ग्रंथकार ने उत्सर्जन संज्ञा पूर्व प्रयोग को सर्वप्रथम, प्रातिपदिक संज्ञा को बाद में माना। और एक ढंग से देखा जाए तो सामान्य विशेष में विशेष कार्य का ही प्राथम्य होता है, सामान्य कार्य का अप्राथम्य होता है। तदर्थ उत्सर्जन संज्ञा पूर्व प्रयोग सर्वप्रथम इन्हीं को मानना चाहिए। अनंतर समास जो है समास शब्द की प्रातिपदिक संज्ञा, शुभलुक प्रातिपदिका त्वरो शुभोत्पत्ति, ये क्रम मानना उचित है। तो इसलिए ही यहाँ पर ग्रंथकार ने ऐसा लिखा और प्राय सभी ग्रंथकार इसी का ही अनुमोदन करते हैं। इसलिए हमको यही इस पर जो है विचार करना आवश्यक है। तो हरि अधि में समासशास्त्र जो है वह अव्ययम विभक्ति इत्यादि शास्त्र है। उस शास्त्र में प्रथमांतत्व में निर्दिष्ट अव्यय पद है, इसलिए अव्यय पदवाच्य यहाँ अधि है। अधि की उपसर्जन संज्ञा होती है और उपसर्जन संज्ञा होने के पश्चात उपसर्जनम पूर्व इस सूत्र से समासे उपसर्जनम प्राक प्रयोज्यम। समासे अर्थात समस्त शब्द यत उपसर्जनम उपसर्जन संज्ञकम तत्प्राक प्रयोज्यम, तत्प्राक सर्वप्रथम तस्य प्रयोग करणीय इत्यर्थः। इस तरह से अधि का पूर्व प्रयोग होता है। तो अधि हरिंगी ये अवस्था होती है। अब इसकी आप प्रातिपदिक संज्ञा करेंगे। प्रातिपदिक संज्ञा करने के बाद सुपो धातु प्रातिपदिक को सुप और प्रातिपदिक का आ, नहीं धातु और प्रातिपदिक का अवयवभूत जो सुप उसका लुक होता है। तो यहाँ लुक हो जाएगा ङी का तो अधि हरि यह बनेगा। अब यहाँ एक देश विकृत बनाने वाला सूत्र से यहाँ प्रातिपदिकत्व का आरोप करेंगे सुविभक्ति लाएँगे और चूँकि उसके पहले अव्ययीभाव सूत्र है वो इसकी अव्यय संज्ञा करता है। और अव्यय संज्ञा होने के कारण जो है इसका जो है सुबलुक हो जाता है। और दूसरा एक अव्ययीभाव सूत्र है, इसकी नपुंसक लिंग भी संज्ञा करता है। तो ये नपुंसक भी होता है। तो यहाँ जब यहाँ पर सुविभक्ति आएगी, अधिहरि सु है, सु में उकार की संज्ञा और सकार का लोप हो जाएगा, अव्यय मान करके अव्यय से अब चूँकि अव्यय संज्ञा होगी तो अधिहरि ऐसा ही स्वरूप बनता है। चूँकि ये अव्यय है तो संपूर्ण विभक्तियों में चाहे प्रथमा से लेकर के सप्तमी पर्यंत और उसमें सभी में एक वचन से लेकर बहुवचन तक जितनी भी प्रत्यय हैं, सबका अव्यादा सुपास से लुक होता है तो प्रत्येक में इसका एक ही स्वरूप होगा। अगला सूत्र आपका है अव्ययी भावश्च, जिसकी चर्चा हम कर चुके हैं, और यह कहता है अयम नपुंसकम स्यात्। अर्थात अव्ययभाव समास संज्ञक जो शब्द है, वह नपुंसक होता है। और नपुंसक होने से क्या है वहाँ पर तत्संबंधी जो कार्य है वो होंगे। जैसे आपका प्रयोग है अधिगोपम। अधिगोपम में यहाँ पर गोपी इति अधिगोपम, इसका विग्रह बनेगा। गोपी अर्थात गाम पाती गोपाह, जैसे विश्वपाह शब्द बनता है वैसे गोपाह शब्द बनता है। गोपाह शब्द के सप्तमी एक वचन में गोपी बनेगा, जैसे विश्वपाह शब्द के सप्तमी एक वचन में विश्वपि, विश्वपोह, विश्वपासु ऐसा रूप बनता है, तो विश्वपी बनता है। वैसे यहाँ पर गोपी ऐसा बनेगा, तो गोपी ये होगा आपका लौकिक विग्रह। अलौकिक विग्रह होगा आपका जो है गोपांगी अधि। तो गोपांगी अधि में प्रथमा समास उपसर्जन सूत्र से अधि की उपसर्जन संज्ञा करेंगे, उपसर्जन पूर्व से पूर्व प्रयोग करेंगे तो अधिगोपांगी बनेगा। अब इसकी प्रातिपदिक संज्ञा करेंगे, सुपोधात पर शुभलुक करेंगे, अधिगोपा रूप बनेगा। अधिगोपा में आप जो है अभिभा सूत्र से इसको नपुंसक लिंग का विधान करेंगे। जब ये समस्त शब्द नपुंसक लिंग हो जाएगा तो एक सूत्र है आपका, ह्रस्वो नपुंसके प्रातिपदिकस्य, इसको ह्रस्व हो जाएगा। तो ह्रस्व होने पर क्या बनेगा? अधिगोप, ऐसा बनेगा। अब इसे प्रातिपदिकत्व आरोप होने से प्रातिपदिकत्व आरोप होगा, तब इसके बाद ह्रस्व होगा। ह्रस्व होने के बाद यहाँ पर जो है प्रथमा के एक वचन सुविभक्ति आएगी तो अधिगोप सु बनेगा। अब यहाँ सु का अव्यादाप सुपा सूत्र से लुक प्राप्त होगा, उसको बात करके सूत्र यहाँ उपस्थित होगा, नाव्यभाव दतोम तो पंचम्या अदंतात अव्ययिवा सुपह न लुक तस्य पंचमी बिना अमादेशश्च स्यात्। तात्पर्य क्या हुआ कि जो अदंत अव्ययीभाव समस्त शब्द है, ऐसा अव्ययीभाव समस्त शब्द जिसका अंत्य जो है वह स्व आकार हो, तो उससे विहित जो सुप है, सुविभक्तियां हैं, सुप्रत्यय हैं, उनका लुक नहीं होता है। और तस्य पंचमी बिना अमादेशश्च, उसमें पंचमी विभक्ति को छोड़ करके शेष के स्थान में अम आदेश हो जाता है। जैसे अधिगोप शब्द है, आपने सुविभक्ति लाई थी, अधिगोप सु है, सु में उकार के संग अधिगोप सा बनता है। सकार कहा विदव सुबह से लुक प्राप्त हुआ, जिसका ना विवाद तो पंचम सूत्र इसने निषेध किया और सु के स्थान में अम आदेश कर दिया। तो अधिगोप अम, अब अम पूर्वा से पूर्व रूप कर दीजिए, अधिगोपम। तो अधिगोपम अधिगोपम अधिगोपम, ये आपके सभी विभक्तियों में बनेगा पंचमी को छोड़ करके। जब पंचमी आएगा अधिगोप ngसी बनेगा, और चूंकि विभक्ति का अलोप होना है, परंतु पंचमी विभक्ति के गस भ्याम भ्यस को अम आदेश नहीं होना है। तो यहाँ क्या होगा? गस के स्थान में यहाँ पर टागस के सामने सूत्र से आत आदेश हो जाएगा। तो अधिगोप आत, दीर्घ होने से अधिगोपात। तो अधिगोपात और अधिगोपभ्याम अधिगोपै अधिगोप गो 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 अधिगोपे भी गोपे अधिगोपेभ्या ये आपका स्वरूप बनेगा पंचमी में। षष्ठी में फिर अधिगोपम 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 और सप्तमी में पुनः अधिगोपम अधिगोपम। यहाँ पर कुछ एक विशेष विचार करने के लिए दूसरा सूत्र उपस्थित होता है। अदंतात अव्ययीभावात तृतीया सप्त्यो सप्तम्योर बहुलम अम्भावस्य। ये कहता है पंचमी भक्ति को तो आपने छोड़ा था। ये सूत्र तृतीया और सप्तमी में भी अपनी बात को कह रहा है कि अदंत अव्ययीभाव से विहित जो तृतीय और सप्तमी व्यक्ति है, उनके स्थान में जो अम भाव है वो बहुल करके होगा, अर्थात कहीं नित्य, कहीं विकल्प से और कहीं कुछ अन्य होगा। जैसे अधिगोप शब्द से तृतीय व्यक्ति जब आप लाते हैं तो एक बार तो अमभाव हो जाएगा, ना भी था तो तुम पंचम्या, एक बार उसका बाधक हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा? अधिगोप टा है, टा के स्थान में इन आदेश गुण होकर के अधिगोपेन बनता है। तो अधिगोपेन अधिगोपाभ्याम अधिगोप ही अधिगोपम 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 एक पक्ष में, एक पक्ष में अधिगोपेन अधिगोपाभ्याम अधिगोपई। चतुर्थी में तो अधिगोपम अधिगोपम अधिगोपम, पंचमी में अधिगोपात अधिगोपाभ्याम अधिगोपई गोपेभ्य, षष्ठी में भी अधिगोपम अधिगोपम अधिगोपम, और सप्तमी में अधिगोपम अधिगोपे अधिगोपम अधिगोपयो अधिगोपम अधिगोपेशु। तो इस तरह से इन स्थलों में जो है ये स्वरूप बनता है इन शब्दों के साधुत्व का। विभक्ति अर्थ में अव्यय के दो उदाहरण आपके सामने उपस्थित हुए। एक इकारांत जिसका प्रतिनिधिभूत है अधिहरि, और द्वितीय है अकारांत, उसका प्रतिनिधिभूत है अधिगोपम। तो इस तरह से हम इन शब्दों का साधुत्व अव्ययीभाव समास में करते हैं। क्योंकि अ प्रथम वर्ण है तो तदवर्ण सम, से संबद्ध यहाँ पर अधिकोपम शब्द का स्वरूप हुआ। तात्पर्य ये हुआ कि अकारांत या आकारांत शब्दों का दोनों का एक ही स्वरूप यहाँ पर उपस्थित होगा, भिन्न स्वरूप यहाँ उपस्थित नहीं होंगे। और जो तृतीया और सप्तमी में बहुल करके अम भाव का स्वरूप होगा, इसलिए दोनों स्वरूप होंगे, अर्थात अम वाला भी स्वरूप होगा और विभक्ति वाला भी स्वरूप होगा। और सप्तमी में केवल विभक्ति वाला ही स्वरूप होगा, अम वाला स्वरूप नहीं होगा। ये इनके सबका जो है विवेचन का पार्थक्य है, क्या क्या इसमें होना है, क्या क्या नहीं होना है। अगला प्रयोग है कृष्णस्य समीपम उपकृष्णम। तो कृष्णस्य समीपम उपकृष्णम में यहाँ समीप शब्द का लौकिक विग्रह में प्रयोग हुआ है। अलौकिक विग्रह में यहाँ पर समीप का द्योतक अव्यय है उप। पहले आपने विभक्ति अर्थ में अव्यय का सुबंत के साथ समास किया, अब यहाँ विभक्त जो है विभक्त्यर्थ के बाद समीपार्थक जो अव्यय है उसका सुवर्त के साथ समास करना है। तो कृष्णस्य समीपम ये लौकिक विग्रह हुआ, अलौकिक विग्रह हुआ कृष्ण गस उप, ये इसका स्वरूप होगा। तो कृष्ण यहाँ पर उप जो है ये समीप का जो है वो द्योतक है। तो समीप शब्द के साथ यहाँ समास हो रहा है। यहाँ पर भी समासत्वात् समास होगा, समास संज्ञा होगी, समास प्रातिपदिक संज्ञा होगी, नहीं समास संज्ञा होगी, समास संज्ञा प्रथमा उपसर्जन संज्ञा, उपसर्जन पूर्व से पूर्व प्रयोग, उपकृष्ण ngस, अब प्रातिपदिक संज्ञा सुलुक करिए, उपकृष्ण हुआ, उपकृष्ण से यहाँ पर सुविभक्ति नाभ्यादतुम तो पंचम्या सूत्र से यहाँ पर अम आदेश, अम पूर्व से पूर्व रूप, उपकृष्णम ये रूप आपका बनता है। अगला यहाँ जो प्रयोग है मद्राणाम समृद्धि ही सुमद्रम। तो मद्राणाम समृद्धि में भी इसका जो विग्रह होगा, मद्राणाम चूंकि क्या है, बहुवचन का उल्लेख है, इसलिए इसका जो लौकिक विग्रह के बाद जब अलौकिक विग्रह करेंगे तो क्या करेंगे, मद्र आम सु, ये इसका अलौकिक विग्रह होगा, मद्र आम सु। अब इसकी मद्र आम सु इस अवस्था में, अलौकिक विग्रह अवस्था में अव्यय विभक्ति सूत्र से यह है, आप समृद्धि अर्थ का द्योतक जो सु है उसके साथ समास करेंगे। वो सृजन संज्ञा होगी, पूर्व प्रयोग होगा, प्रातिपदिक संज्ञा सुलुक, सुमृद, सु मद्र शब्द बनेगा, सुमद्र। और सुमद्र शब्द से यहाँ पर एकत्व विवक्षा में एक वचन सु करेंगे, सु के स्थान में अम भाव होगा, सुमद्र अम अम पूर्वाश्रु सुमद्रम। इसी प्रकार यवना नाम वृद्धिर दुर्यवनम, यवना नाम वृद्धिर, तो यवना नाम वृद्धिर में यहाँ पर जो है तो क्या होगा, यवना नाम वृद्धिर दुर्यवन। तो यहाँ पर भी यवन, आम और दुर, ये अलौकिक विग्रह वाक्य होगा। और इस अलौकिक विग्रह वाक्य में जो है क्या होगा यहाँ पर, तो यहाँ जो है पुनः वही समास होगा। समासत्वात् यहाँ पर प्रथमादृश्य सृजन संज्ञा, पूर्व प्रयोग, प्रातिपदिक संज्ञा, सुलुक, और इसके पश्चात स्वरूप बनेगा इसका दुर्यवन, सुविभक्ति, सु के स्थान में अम्भाव, पूर्व से पूर्व रूप, दुर्यवनम, ये शब्द यहाँ पर बनेगा। तो ये जो है इस तरह से यहाँ पर यह शब्द सिद्ध होता है। अनंतर जो है दूसरा शब्द है यहाँ पर निर्मक्षिकम। यहाँ पर भी मक्षिकाणाम अभाव निर्मक्षिकम, तो मक्षिकाणाम अभाव में यहाँ पर भी विग्रह, इसका जो अलौकिक विग्रह होगा मक्षिका आम निर, और यहाँ पर भी जो है तो अभाव अर्थ में अव्ययम विभक्ति समीप समृद्ध्यर्था भाव, तो अव्ययम विभक्ति समीप और समृद्धि, और समृद्धि का वृद्धि, और फिर अर्थाभाव अर्थ है।
तो अर्थाभाव में यहाँ पर इसीलिए लिखा इन्होंने जो है मक्षिका नाम अभाव। तो अभाव अर्थ में यहाँ कौन है यहाँ? निर है। तो मक्षिका आम निर ऐसा इसका अलौकिक विग्रह होगा, समास होगा, उपसर्ग संज्ञा पूर्व प्रयोग। तो निर्मक्षिका आम होगा और प्राथमिक सुलुक होकर निर्मक्षिका बनेगा। निर्मक्षिका के पश्चात यहाँ इसकी चूंकि सभी की नपुंसक संज्ञा हो रही है, नपुंसक लिंगत्व विधान हो रहा है, और ह्रस्व नपुंसक के प्राप्त से ह्रस्व होकर के निर्मक्षी शब्द बनेगा, सु अम पूर्वरूप होकर के निर्मक्षिकम। इसी तरह से यहाँ जो है तो अगला जो प्रयोग है वह है आपका अतिहिमम। तो हिमस्य अत्ययः, तो हिमस्य अत्ययः में यहाँ पर जो है जो अति है तो वो अत्यय अर्थ में है। यहाँ पर कौन है अत्यय अर्थ में? अति उपसर्ग है। तो हिमस्य अत्यय है लौकिक विग्रह और हिमंगस अति यह अलौकिक विग्रह होगा। समास हुआ सूत्र से, उपसर्ग संज्ञा पूर्व प्रयोग, अति हिम सु और ये क्या कहते हैं प्रातिपदिक संज्ञा सुलुक, सुविभक्ति सु के स्थान में पूर्व पूर्व से पूर्व होकर के अतिहिमम। निद्रा संप्रति न युज्यते, तो निद्रा संप्रति न युज्यते यहाँ पर, तो ये यहाँ पर जो इसका जो लौकिक विग्रह होगा वो तो निद्रा संप्रति न युज्यते हुआ। अलौकिक विग्रह होगा अर्थात निद्रायाह, अब यहाँ पर जो स्वरूप हो रहा है जिसकी हम व्याख्या कर रहे हैं, तो यहाँ निद्रायाह असांप्रतिकम अर्थात असंप्रति अर्थ है यहाँ पर। समास होगा, समासत्वात् यहाँ पर प्रथमा निर्दिष्टम सब उत्सर्जन संज्ञा, उत्सर्जन पूर्व पूर्व प्रयोग, और इसके पश्चात यहाँ जो है प्रातिपदिक संज्ञा होगी, शुभलुक होगा और स्वरूप बनेगा आपका जो है अति निद्रा। और अति निद्रा में प्रातिपदिक जो है प्रातिपदिक संज्ञा होने से ह्रस्व प्रातिपदिक से ह्रस्व हो जाएगा, अति निद्र बनेगा, सु उसके स्थान में अम आदेश पूर्व रूप होकर अति निद्रम ये स्वरूप बनता है। इसके अनंतर है संप्रति शब्द प्रादुर्भाव। तो शब्द प्रादुर्भाव में हरिशब्द से प्रकाश इति हरि, ये प्रयोग है। तो हरिशब्द का प्रकाश यहाँ पर, हरि यहाँ शब्द प्रादुर्भाव है। तो हरिशब्द से प्रकाश, ये इसका लौकिक विग्रह है। अलौकिक विग्रह होगा आपका हरि ngस इति। प्रातिपदिक संज्ञा, ओ आ, समास समास के बाद उपसर्जन संज्ञा पूर्व प्रयोग और हरि इति हरि ngस प्रातिपदिक संज्ञा सुबलुक इति हरि और सुविभक्ति आएगी, उसका यहाँ पर अव्यदास लुक हो जाएगा, यहाँ पर दूसरा कोई कार्य होगा नहीं, क्योंकि इकारांत शब्द है, अकारांत है नहीं तो इति हरि यह प्रयोग होगा। एक बात और बतलाने आवश्यक है कि दीर्घ आकारांत और ह्रस्व अकारांत जो शब्द हैं, उन दोनों के स्वरूप एक होंगे और इन्हीं में ही पंचमी में पूर्ण रूप से उस विभक्ति का प्रयोग होगा और तृतीय और सप्तमी में वैकल्पिक स्वरूप होंगे, अर्थात एक बार अमभाव होगा, एक बार विभक्ति का स्वरूप वहां उपस्थित होगा। किंतु इकारांत, उकारांत, ऋकारांत, लृकारांत, इनके जो स्वरूप होंगे वो एक ही स्वरूप होगा, भिन्न स्वरूप नहीं होंगे। एकारांत, ओकारांत अगर ऐसे कोई शब्द हैं या ऐकारांत, औकारांत कोई शब्द हैं तो उनका भी इकार, एकारांत, ऐकारांत का इकारांत जैसे रूप होगा और ओकारांत, औकारांत का उकारांत जैसे रूप होगा। इसलिए इनका भिन्न, जैसे आपका भानव इति अधिभानु, ये स्वरूप होगा उसका। इस प्रकार राई इति अधिरी ऐसा होना, रई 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 धनम, धन अर्थ में। इसी प्रकार ग्लौ शब्द है, तो ग्लावि इति अधि ग्लू ऐसा रूप होगा उसका, क्योंकि वहां पर सर्वत्र ह्रस्व नपुंसक से ह्रस्व होगा और एच ह्रस्वादेश से ए ओ आई औ के स्थान में ह्रस्व ई उ यही होगा, दूसरा कोई नहीं होगा। तो इसलिए इनके स्वरूप का परिवर्तन नहीं होना है, इनके यही रूप इस तरह से चलेंगे। इसलिए यहाँ पर जो है यह स्वरूप आया आपका इति हरि का, ये ऐसे रहेगा। इसी प्रकार विष्णु पश्चात अनुविष्णु, तो विष्णु पश्चात अनुविष्णु में भी इसका जो अलौकिक विग्रह होगा विष्णु गस अनु होगा। यहाँ पर भी सूत्र से समास, समासत्वात् यहाँ पर प्रथमा उपसर्जन संज्ञा पूर्व प्रयोग, तो बनेगा आपका अनु विष्णु ngस प्रातिपदिक सुलुक अनुविष्णु स्वाधिकार करने पर और सु का लुक होने पर अनुविष्णु बनेगा। अभी देखिए यहाँ पर इतने अर्थों के प्रयोगों को सिद्ध किया जा सकता है। विभक्ति, समीप, समृद्धि, वृद्धि, अर्थाभाव, अत्यय, असंप्रति शब्द प्रादुर्भाव, पश्चात। इतने अर्थक जो अव्यय है, अर्थ वाले जो अव्यय हैं, उनके स्वरूपों का उदाहरणों का प्रदर्शन हुआ। अब यथा शब्द यहाँ उपस्थित हुआ। तो यहाँ पर ग्रंथकार कहते हैं कि यथा शब्द अकेले नहीं है, वो कई अर्थों को लेकर के बैठता है। वो कौन अर्थ है? योग्यता, वीप्सा, पदार्थ, अनतिवृत्ति और सादृश्य। इनके इतने स्वरूप हैं, उतने अर्थों को यहाँ पर यथा शब्द कहता है, इति यथार्था। तो रूपस्य योग्यम, पहले रूप तो पहले रूपस्य योग्यम आया। तो रूपस्य योग्यम में रूप ngस अनु, ये अलौकिक विग्रह होता है। रूप ngस अनु, अलौकिक विग्रह यहाँ पर भी समास करेंगे सूत्र से यथार्थ में, विद्यमान यहाँ यथार्थ है, यहाँ पर योग्य, योग्यता, तदर्थक यहाँ पर उसका द्योतक है अनु, उस अनु का यहाँ क्या करेंगे, पूर्व प्रयोग करेंगे उपसर्जन संज्ञा करने पर, और इसके बाद अनु रूप ngस में इसकी प्रातिपदिक संज्ञा सुबलुक, अनुरूप, सुविभक्ति, अम्भाव, अनुरूपम पूर्व रूप होकर के। तो इस तरह से ये हुआ। इसके बाद है बीप्सा। बीप्सा में यहाँ पर प्रति है, अर्थम अर्थम प्रति प्रत्यर्थम, ये इसका लौकिक विग्रह होगा। अलौकिक विग्रह क्या होगा? अर्थ अम प्रति का यहाँ पर अर्थ अम प्रति क्यों होगा? तो कहा इसलिए कि वीप्सा अर्थ में जो प्रति है उसकी कर्मवचनीय संज्ञा होती है और कर्मवचनीय युक्ति द्वितीय सूत्र से द्वितीय विभक्ति होती है। तो जो लौकिक विग्रह वाक्य है उसमें भी अर्थम अर्थम प्रति में यहाँ पर द्वितीय विभक्ति है, इसलिए इसका जो अलौकिक विग्रह वाक्य होगा वो अर्थ अम प्रति ऐसा ही इसका होगा। इससे समास होगा, समास के बाद उपसर्जन संज्ञा, पूर्व प्रयोग, प्राथमिक संज्ञा, सुगलुप और सुविभक्ति, अम्भाव, पूर्व रूप होकर के आपका ये यण होकर के प्रत्यर्थम रूप बनता है। इसी प्रकार शक्तिम अनतिक्रम यथाशक्ति, यहाँ अनतिवृत्ति शब्द का उल्लेख हुआ है। अनतिवृत्ति अर्थ में यहाँ पर यथा यह अव्यय है, तो तो शक्तिम अनतिक्रम, तो शक्तिम अनतिक्रम में यहाँ पर जो है अतिक्रमण का जो कर्म है वो शक्ति है और कर्म यहाँ पर षष्ठी विभक्ति है, इसलिए शक्तिंगस यथा इसका अलौकिक विग्रह होगा, समास प्राप्त होकर के, पूर्व प्रयोग होकर के प्रातिपदिक संज्ञा सुबलुक यथा शक्ति शब्द है, इससे भी अव्यय संज्ञा होने से जो भी स्वादि विभक्तियाँ हैं, उनका प्रयोग होगा और लुक होगा। तो यथाशक्ति शब्द सिद्ध होगा। अगला सूत्र आपका होता है अव्ययी भावे चाकाले सह से स स्यात् अव्ययी भावे नत काले। ये सूत्र कहता है कि अव्ययी भाव समास में जो सह शब्द है, उसके स्थान में स यह आदेश होता है। किंतु न काले, अगर काल अर्थ है तो वहाँ पर इस सूत्र की प्रवृत्ति नहीं होती है। जैसे आपका यहाँ प्रयोग है, हरे सादृश्यम यदि सहरी। तो हरे ही सादृश्यम। तो यहाँ पर इसका जो लौकिक विग्रह वाक्य हरे सादृश्यम है, अलौकिक विग्रह वाक्य जो होगा हरिटा सह होगा। क्यों होगा हरिटा सह? इसलिए कि यहाँ सादृश्य का बोधक या द्योतक अव्यय शब्द है सह, और सह के योग में संयुक्त प्रधान सूत्र से तृतीय विभक्ति होती है। इसलिए इसका जो अलौकिक विग्रह होगा हरिटा सह ऐसा ही होगा। तो हरिटा सह इस अवस्था में समास होगा। पर समास होने के बाद उपसर्जन संज्ञा पूर्व होकर प्रयोग करके सह हरि ऐसा रूप बनेगा। इसके बाद सूत्र प्रवृत्त होगा अव्ययी भावे चाकाले, सह के स्थान में सा आदेश होता है, विभाव समास है, काल शब्द की परता है नहीं, इसलिए यहाँ पर सह के स्थान में स आदेश होने पर स हरि शब्द बनेगा। अब यहाँ पर जो है इसके प्रातिपदिकत्वारोप सुविभक्ति और सु का यहाँ अव्ययदासुपा से लुक होकर के सहरि शब्द बनेगा। इसी प्रकार ज्येष्ठस्य आनुपूर्वेण इति अनुज्येष्ठम। यहाँ पर अनुशब्द आनुपूर्वी अर्थ में तो ये आनुपूर्वी अर्थ में। तो आनुपूर्वी अर्थ यहाँ है, इसका लौकिक विग्रह वाक्य तो ये हो गए। अलौकिक विग्रह क्या होगा? ज्येष्ठ ngस अनु होगा यहाँ पर। तो ज्येष्ठ ngस अनु में यहाँ पर भी अव्यय सूत्र से समास समास होने के बाद उपसर्ग संज्ञा पूर्व प्रयोग, प्रातिपदिक संज्ञा सुबलुक प्रयोग आपको बनेगा।
जो है वो अनुज्येष्ठ सुविभक्ति, चूँकि अदंत अव्ययीभाव है, उससे पर सु के स्थान में अम पूर्व से पूर्व रूप होकर का अनुज्येष्ठम रूप बनेगा। अब यौगपद्य अर्थ में उपस्थित हो रहा है यहाँ पर चक्रेण युगपत। ये अलौकिक विग्रह, अलौकिक विग्रह है। अलौकिक विग्रह होगा क्या? चक्र टा सह। यहाँ पर भी टा इसलिए है कि यहाँ पर भी युगपद अर्थ का द्योतक सह शब्द ही अव्यय शब्द है। इसलिए उसके योग में विद्यमान जो चक्र उसे तृतीय व्यक्ति होने से चक्रटा सह इसका अलौकिक विग्रह, समास, उत्सर्जन संज्ञा, पूर्व प्रयोग, प्रातिपदिक संज्ञा, सुलुक, आप बन गए आपका सह चक्र। और सह के स्थान में भी चाकाली सूत्र से स आदेश, सचक्र, सुविभक्ति, अमभाव, वहीं पूर्व से पूर्व पर के सचक्र बनता है। इसी प्रकार सदृशा सख्या ससखी, यहाँ सादृश्य अर्थ है। सादृश्य अर्थ यहाँ दो बार आया, एक यथार्थ के अंतर्गत, एक स्वतंत्र रूप से। तो जहाँ सादृश्य के अंतर्गत था वहाँ पर भी सह शब्द है, और जहाँ पर सामान्य यहाँ पर स्वतंत्र रूप से वहाँ पर भी सह शब्द है। तो इसीलिए इसका अलौकिक विग्रह इसका भी होगा सखी टा सह। यहाँ पर भी समास होगा, समासत्वात् यहाँ पर प्रथमादेश उपसर्जन संज्ञा पूर्व प्रयोग सह सखी, और सह के स्थान में सा आदेश भी हुआ चाकाले सूत्र से स सखी शब्द बनेगा, सु आएगा उसका लुक होकर के ससखी शब्द बनेगा। इसी प्रकार सक्षत्रम शब्द है, क्षत्राणाम संपत्ति, यहाँ संपत्ति अर्थ में विद्यमान अव्यय के साथ समर सुबंत का समास हो रहा है। क्षत्राणाम संपत्ति में यहाँ पर भी क्षत्र भिस सह, ये इसका अलौकिक विग्रह होगा, क्योंकि यहाँ पर क्षत्र बहुवचन का प्रयोग होगा और सह यहाँ पर अव्यय है, तो क्षत्र भिस सह ये अलौकिक विग्रह, समास और उपसर्ग संज्ञा पूर्व प्रयोग, सह क्षत्र आम और नहीं नहीं सह क्षत्र भिस प्रातिपदिक संज्ञा सुलुक सह क्षत्र, और यहाँ अभिभव चाकाले सह के स्थान में स आदेश स क्षत्र बनेगा, यहाँ सुविभक्ति अम भाव होकर के पूर्व होकर सक्षत्र रूप बनेगा। अगला है आपका यह संपत्ति होगा। अब यहाँ पर साकल्य अर्थ में प्रयोग होना है, तो तृणमपि अपरित्यज्य, इसी तरह सतृणमत्ति, तो तृणमपि अपरित्यज्य में यहाँ पर अपरित्यज्य अर्थ में यहाँ सह अव्यय है, तो तृण टा सह यह ऐसा इसका अलौकिक विग्रह वाक्य होगा, समास होगा, उपसर्जन संज्ञा पूर्व प्रयोग तो स और सह तृण अभिवचा काले स के स्थान में स आदेश सतृणम सतृण होगा, सु सु के स्थान में अम भाव वगैरह होकर के पूर्व होकर के सतृणम रूप बनता है। इसके बाद है अंतवचन अर्थ में। अग्नि ग्रंथ पर्यंतम अधीते साग्नि। तो अग्नि अग्नि अग्निम अग्नि ग्रंथ पर्यंतम अधीते, या अग्नि पर्यंतम अधीते, अग्नि शब्द अग्नि ग्रंथ वाची है। तो यहाँ पर पर्यंत अर्थ में, अंतवचन अर्थ में यहाँ पर सह यह अव्यय है, इसलिए इसका अलौकिक विग्रह होगा अग्नि टा सह। समास करेंगे, उपसर्ग संज्ञा पूर्व प्रयोग करेंगे, प्रातिपदिक संज्ञा करेंगे, शुभलुक करेंगे और सह के स्थान में अभ्याचाकारी सूत्र से स आदेश करेंगे। स अग्नि और दीर्घ कर दीजिए, आकाशवाणी दीर्घ से साग्नि बनेगा, सुविभक्ति आएगा, सु का व्यादा से लुक कर दीजिए तो साग्नि, ऐसा ये पूरा आपका रूप सिद्ध होता है। इसके अनंतर सूत्र है नदी भिश्च नदी भी स संख्या समस्यते, समाहारे चाय मिश्यते। अर्थात नदीवाची शब्द का संख्यावाची शब्द के समास समास होता है और वह समास समाहार में ही होता है। प्रयोग है पंचगंगम द्वियमुनम। संख्यावाचक शब्द यहाँ पर पंच है प्रथम उदाहरण में, द्वितीय उदाहरण में द्वि शब्द है। तो पंचानाम गंगा नाम समाहार, द्वयो यमुनयो समाहार। संख्यावाचक शब्द यहाँ पर पंच है, द्वि है, नदीवाचक शब्द गंगा है, यमुना है। यहाँ जो इसका अलौकिक विग्रह वाक्य होगा, पंचन जस गंगा जस। तो कभी यहाँ पर आपने तो प्रयोग इसका किया पंचानाम गंगा नाम समाहार, और यहाँ पर आपको इसका प्रयोग होना चाहिए वस्तुतः आपके विग्रह के आधार पर पंचन आम गंगा आम, और आप प्रयोग कर रहे हैं पंचन जस पंच गंगा जस, ऐसा क्यों होगा लौकिक विग्रह? तो कहा इसलिए होगा कि वस्तुतः इनका जो है प्रथमांतत्व नहीं यहाँ उपस्थित है। समाहार शब्द के प्रयोग के कारण संबंधत्वेन वहां जो है षष्ठी विभक्ति का प्रदर्शन हुआ है, किंतु यहाँ वस्तुतः पंचन जस गंगा जस यही उसका स्वरूप है। इसी प्रकार द्वय यमुना में भी यहाँ पर इसी तरह से द्वि औ यमुना औ, यही इसका अलौकिक विग्रह वाक्य होगा। सूत्र में यहाँ पर संख्या वंशेन से संख्या शब्द की अनुवृत्ति होती है, इसलिए यहाँ पर संख्या शब्द प्रथमांत समाजशास्त्र में तो संख्यावाची जो शब्द है उसी की यहाँ पर उपसर्जन संज्ञा होगी, उपसर्जन से पूर्व प्रयोग होगा। तो यहाँ पंचन जस गंगा जस द्वि औ यमुना औ, यही समस्त होने पर स्वरूप होगा। तो पंचन शब्द की और पंचन जस की द्वि औ की उपसर्जन संज्ञा पूर्व प्रयोग होगा और समास जो है प्रातिपदिक संज्ञा होगी समासत्वा सुबलुक होकर के पंचन गंगा द्वि यमुना ऐसा शब्द बनेगा। पंचन में जो नकार है उसकी अंतर्विभक्ति मान करके नलोपा प्रातिपदिकांत सूत्र से नकार का लोप करेंगे, पंच गंगा बनेगा, द्वि यमुना बनेगा। इसके अनंतर समस्त शब्द की अव्ययीभाव सूत्र से नपुंसक लिंगत्व का विधान होगा। ह्रस्व नपुंसक के प्रातिपदिक से ह्रस्व हो जाएगा, तो ह्रस्व होकर जो पंचगंगा था वो पंचगंग हो जाएगा, जो द्वियमुना था द्वियमुन हो जाएगा। और उसको प्रथमा एक वचन में सुविभक्ति अम भाव पूर्व रूप करके पंचगंगम द्वियमुना रूप बनेगा। तो इस तरह से ये स्वरूप इसका होता है। अब इसके अनंतर अब यहाँ कई ऐसे सूत्र हैं जिनसे दूसरा कार्य होगा। एक थोड़ा सा उल्लेख यहाँ आवश्यक है कि इस लघुसिद्धान्तकौमुदी में अव्ययीभाव समास संज्ञा विधान करने वाले केवल दो सूत्र हैं। पहला सूत्र है अव्ययम विभक्ति समय समृद्धिर्था भावात्या संप्रति शब्द प्रादुर्भाव पश्चात यथानुपूर्व योग उपद्य सादृश संपत्ति सका साकल्यांत वचनेषु। और दूसरा सूत्र है नदी भेश्च। ये दो सूत्र ही मात्र यहाँ पर समास विधान करने वाले हैं, उन्हीं का उल्लेख इन्होंने किया है, जबकि इनको और भी सूत्र हैं उनका उल्लेख कर सकते थे, किंतु उनको इन्होंने आवश्यक मान करके इन शब्दों को यहाँ उपस्थापित किया। दो सूत्र ऐसे हैं जो विभक्ति में आदेश विधान करते हैं, एक ना विभवदतुम तो पंचम्या, दूसरा तृतीया सप्तमी और बहुलम। और एक सूत्र विभाव चाकाले सह के स्थान में स आदेश करने वाला है।
और ये प्रथम उत्सर्जन उत्सर्जन पूर्व ये पूर्व प्रयोग विधायक सूत्र है। जैसा कल हमने बतलाया था कि सर्वप्रथम जो है संकल्प संकल्प के बाद लौकिक विग्रह, फिर अलौकिक विग्रह, फिर समास, और समास के बाद फिर उपसर्जन संज्ञा, पूर्व प्रयोग, प्रातिपदिक संज्ञा, सुबलुक, प्रातिपदिकत्व का जो है उसमें आरोप और लिंग विधान, इसके अनंतर स्वाधिकार्य वगैरह इतने कार्य प्रमुखता से होते हैं। तो इस तरह से इनका विचार हुआ है। कल हम लोग समासांत के विषय में चर्चा करेंगे। समासांत क्या है, समासांत जो प्रत्यय हैं किसके अवयव होंगे, उनका क्या स्वरूप होगा, उनका विधान कब करना चाहिए, किस अवस्था में करना चाहिए, इन सब पर हम लोग कल चर्चा करेंगे विशद रूप से। आज यहीं इस ज्ञान सत्र का यहीं पर इसको पूर्णता प्रदान करते हैं। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय तु संस्कृतम, जय तु भारतम।